अलो दोस्तों वेलकम टू सिद्धी पंजाब पे अज आपा 2nd February, 3rd February भी जड़े करांगे दिसकस करांगे बहुत ही इंपोर्टन हिस्टोरिकल इवेंट है जीते नियूज आई सी इसलिए धी डिटेल्स में तो अडिनल डिसकस कर लूँगी इस तो बात सारे बजट दे टॉपिक्स है बजट चजोवी स्कीम्स लाँच कितिया है इनिशियेटिव लाँच कितिया है उन्ना वारे आप बजट बेसिक्स, कॉंस्टिवूशनल प्रोविजिए जब देखांगे बजट दी रिशिट्स इस साल दे कितो आ रहा है पैसा जा किते रहा है ओ देखांगे प्रायोरिटी एरियास क्या है, हेल्थ टे एक्सपेंडिचर किनना है, क्लाइमेट लई क्या इनिशियेटिव ल बजट चे एक आए डिसकस करांगे, इन्स्टिउशनल इंपीटर्स फॉर ग्लोबल इंडियन मिलेट हब, मिलेट तो मैं पहला ही रस्या कि बहुत इंपोर्टन टॉपिक है इस एर लई क्योंकि इंटरनाशनल येर ऑफ मिलेट भी डिकलेर किता गया है 2023 नूं अंडर इंड जखांगे ओस्तो बाद जेनरल टॉपिक्स जेड़े अपने न्यूस चरहे ने इंडिया यूएस दे एनने सेस्टी मीटिंग होई है इन्डे आउटकम्स क्या है इन्हों अपनों डिसकस करना जरूरी है देन बाइंड स्कीम अगेन बजेट विच लांच किती गई है दाए क्या है इन्हों भी देख लांगे राइट एंड राइशक्ती प्राहार एक मिलिटरी एक्ससाइज हुई है एदे वारे डिसकस करांगे देन अदानी ने हाइफा पोर्ट इस्राइल विच एक्वायर कार लिया है एदे वारे भी देख लांगे और फाइनली CBI जो अल्रेड इसकस कर चुके है मैं तो उन्हों लिंक प्रोवाइट कर दूंगी ठीक है लेट स्टार्ट विद तुडेस्ट इस्कॉशन विद फर्स्ट आर्टिकल ऑफ तुड़े दाट इस कॉमा गाता मारू मेमोरियल इन कैनेडा वेंडलाइस्ट फॉर थर्ड टाइम ठीक है अपने इसके इंपोर्टन है कि कॉमा गाता मारू इंसिडेंट क्या सी ठीक है अपने ब्रिटिश टाइम दी गल है इंसिडेंट जड़ा है ब्रिटिश कलोनियल रूल दे अंडर पंजाब दे लोका नाल इंडिया दे लोका दे नाल होया सी ठीक है तुसी कहा सकते हो एक कोल कैरी कर इनना ने एह शिप हायर किती ते एस विच इंडियन्स नूँ स्पेशली सिक्स नूँ इनना ने होंग कॉंग तो वेनकूवर याने की कैनेडा लेके जामदा अरेंजमेंट किता ठीक है बहुत सारे इंडियन सी सिक लोग सी जड़े बार जाना चामदे सी फोर डिफरेंट री इस चे सवार सी ठीक है ता कैनेडा चे जदे शिप पहुंची ओते शिप नूँ डॉक करन तो डिसलाओ कर दिता गया कैनेडा दी इंडियन्स नूँ या आउटसाइडर्स नूँ इजीली कैनेडा वेचे एंटर हों नहीं दियां सी ओही पॉलसीज दे अंडर इंडियन ए शिप नूँ आम तो रोग दिता गया एनने समय ता के शिप जेड़ी है डॉक तही खडी रही सीधे विच्छी खडी रही लोग जड़ी है उत्तर नहीं पाए ठीक है एसे लिए काफी जादा इशू जो है शिप नल रिलेटेट क्रियेट होया सी पैसेंजर्स नूँ काफी वी पसेंजर्स ने उन्नादी राइट नूँ इंश्योर किता जावे कैनेडा विच ठीक है जी एक कमिटी विच तिन प्रॉमिनेंट मेंबर्स ही गे हुसेन रहीम सोहनलाल पाठक बल्वंत सिंग ठीक है जी आपनों याद रखना पैना है इस ते वी क्वेस्चन आ सकता है ये वी इंपोर्टन नाम ने तिन एनू वी याद रखो ठीक है जी ओस तो बाद देखो जद हुने नू अलाओ ही नहीं किता गया थोड़ा देर ता एहे कैनेडा वे बैंक्स ते खडी रही बड़ आफटर टू मन्स दो मिन्या वाद स्टैंड ओफ चलदा रहा दो मैंने त बड़ दो मिन्या तो बाद इस शिप नू वापिस इंडिया पेश दिता गया इंडिया विच वापिस किते पहुंची बजबज पोर्ट जड़ा की कलकत्ता विच सी ठीक है ये वी फैक्ट याद रखना है किसे भी फैक्ट ते क्वेस्चन आ सकता है ये फैक्ट में तहीं इदर लिखिया है ये चिज्जा जड़ियां तो अड़े याद करन वालियां है इनना ते आना है क्वेस्चन थीक है ता दो मिन्यावाद बजबजे पहुंची होते जाके ओविसली ब्रिटिश राज कर रहे सी तब ब्रिटिश क्या करेंगे जिनने लोग इंडिया तो पज जड़े होते शहीद भी हो गए सी ठीक है जी में कहा रहे ने कि गन फाइरिंग वे गेरा भी हुई सी 18 पैसेंजर जड़े सी ओमार भी गए सी जद वापिसे शिप इंडिया पॉंची ठीक है ए इंपोर्टन्ट इवेंट है याद रखो ए अंसर्स करंच प्रिलियम्स आस व जेडियां कलोनियल गवर्मेंट्स है ओ अपॉलोजी मंग दिया रहें दिया है जिवें जर्मनी ने वी जो होलोकास्ट वया सी हो दे लई जी उस तो एपॉलोजी अल्रेडी मंग लई है ओसे तरीके नल कैनिड़ा भी इंडिया ना रिलेशन अच्छे बनाना जामदा है इ तो देखो बजेट दी प्रोवीजन जेडी है तो अड़े आर्टिकल वान वान टू दे अंडर बनाई गई है तो ए तुसी याद रखना है कि यह नूँ बजेट नहीं लिख्या जान्दा Constitution विच यह नूँ लिख्या गया है annual financial statement annual financial statement constitution चेकिते वी budget word mentioned नहीं है ठीक है याद आपा इस फैक्ट ते question बन सकता है प्रीलिम स्विच राइट हुन जडी annual financial statement यह मतलब क्या है मतलब एस च एस्टिमेट लिखे हुंदे है कि गवर्मेंट कोल पैसा कितो आएगा गवर्मेंट पैसा किते स्पेंड करेगी बेसिकली estimates of receipts and expenditure is written that is what is annual financial statement और यार बजट ठीक है बजट की है तो अड़ेकारदा भी बजट उन्द है तो अड़ा खुद्धा भी बजट उन्द है कि पापा ने इन्डी pocket money दिती है यह आपा इसे इस तरीके नल यूज कर सकते है तो डे रिसेट्स जड़े है तो अड़े pocket money है तो डे expenditure जड़ा भी तुसी पैसा spend करोंगे food रेंट ते पड़ाई ते चिमे वी हना उमें ही government कोल वी रिसेट ते काफी सारे सोर्सेज उन्द है तो यह पैसा कठा कर दे है ते फिर expand कर दे है लोका दी पलाई ते roads बनाम ते schools बनाम ते health care ते agriculture ते डिफरेंट वेस ओही सब budget विच लिख्या हुंदा है ओह आप आज देखांगे कि current year दे budget विच government ने क्या-क्या प्रपोस किता है ठीक है ओस तो पहला financial year क्या हुंदा है एवी देख लो April 1 तो शुरू हुंदा है ते मार्च कत्ती ते खतम हुंदा है ठीक है जिमें हुन नवा financial year कब शुरू हूँ एप्रेल 2001 ते ही तो शुरू हूँ ते financial year लई हुन लेटेस्ट बजट जड़ा यह वो बनिया है जड़ा कल प्रिजेंट किता गया है ठीक है जी हुन बजट जो होर क्या-क्या हुंदा है देखो estimates of revenue and expenditure जिते लिखिया जान दा है कि government लिख दिये कि साननू कित्थो उमीद है कि साड़े कोल receipts सान गया पैसा आएग ते किते हैं एक्सपेंड गरांदा सोच रहे हैं ठीक है जी एहे आनवाले येर लही हुन दा है दोहजार तेच ओवी लही मतलब ठीक है अक्चुल receipts and expenditure की ओल्रेड़ी दोहजार बाई तेच ओल्रेड़ी कित्थो पैसा आ चुक्या है ते कित्थे पैसा लग चुक्या है ठ इस तरीके नले हे पैसा जड़ा है रेज करूगी रिसेट से किस तरीके नल वेज और मीन्स टू रिसेट्स ठीक है अन बाकी फाइनाशल पॉलसी दोह जार तेच ओवी लही की रहूँ ओवरॉल फाइनाशल पॉलसी टाक्सेशन नल रिलेटेड प्रोग्राम्स नल रिलेट स्कीम्स प्रोजेक्ट्स ना रिलेटेड ओवरॉल फाइनाशल पॉलसी गवर्मेंट दी क्या रहूँगी जे मैं इस वार तो अनुपता है साथ लाख दी स्लाब कार दित्ती गई है दाट इस काइंड ऑफ टैक्सेशन पॉलसी तो इस तरीके दी फाइनाशल पॉलसी भी ब पनुपता होना चाहिए है फर्स्ट देखो प्रेजेंटेशन ऑफ बजट जेड़ा की निर्मिला सितरमन जी ने अल्रेडी कार दिता है कल जेड़ा होया वो प्रेजेंटेशन सी ओस्तो वाद जैनरल डिसकशन हुन दी है बजट ते फिर जेड़ा बजट है वो कार सके ता कुछ पैसे दे उत्ते बार्लेमेंट जेड़ी अप्रूवल दिन दी है फाइनल बजट अप्रूव होन तो पहला ता एहे वोटिंग और डिमांड ऑफ ग्रांट हुन दा है फिर एप्रोप्रियेशन बिल पास हुन दा है जेड़ा की एक्चुल बजट तो कोई दास दिता है तुसी चाहूं तो आफ दी पॉलिटिक दी स्टाटेक बुक चे नूँ हूर डिटेल स्टडी कर सकते हूं ठीक है त्या जी मैं कल भी तो अन्नु दस्यासी बजट ते एकनोमिक सर्वे कौन प्रिपेर कर दे है अपने मिनिस्ट्री ओफ फाइन्स दे इंपोर्टन्ट चेंजिस आए सी 2017 विच तिन इंपोर्टन्ट चेंजिस किते गए सी एस्च मेंस चवी यूपी ऐसी ते क्वेस्चन आ चुप क्या है ता हूं ता ओल्दो क्वेस्चन चे पॉसिबिलिटी नहीं है बट प्रीलिम्स चे पुच्छा जा सकता है ता इसलिए तुसी मैप निमोनिक तो याद कर सकते हूं पहला ता मर्जर होया सी रेल्वे ते जैनरल बजट जड़ा है पहला अड़ा डानदा सी ठीक है जैनरल बजट आड रेल्वे ता बजट आड प्रेजेंट किता जानदा सी क्योंकि 1921 विच एकवर्थ कमिटी ने रिकमेंडेशन ता 1921 तो यही सिस्टम चाल रहा सी पर 2017 तो बाद यह चेंज कार दिता गया हूं तुसी देखो सिंगल बजट ही पेश किता जानदा है रेल्वे ते जैनरल बजट नो मर्ज करके ठीक है जी ओस तो बाद एडवांसमेंट ऑफ बजट प्रेजेंटेशन डेट पहलना देखो जी यहें फेबरेरी दे लास्ट वीक, 28 फेबरेरी या तुसी कैसा दो लास्ट वरकिंग डे जो भी एफेब दा ओस दिन प्रेजेंट किता जानदा सी एदेनल की हूंद है कि जदो हुन लास्ट प्रेजेंटेशन बिल बजट दी लेट होगी ता जेड़ा अपरूवल ऑफ देमांड्स ऑफ गरांट्स है ओवी लेट हुनदा सी एदेनल गवर्मेंट नू काफी इशू हुनदा सी स्पेंडिंग करन विच ठीक है लेट प्रोजेक्ट शुरू हुनदे सी प्रोजेक्ट नू स्कीम्स नू फाइनांस लेट मिननना शुरू हुनदा सी इसे लिए उन 1st February ता पूरा फेब्दे मिनने चे ए सारा प्रोसीजर कवर हो जाए ते अगला फाइनाशल शुरू होन तो पहला पैसा अवेलेबल होए हना मार्च शुरू होन तो पहला पैसा शुरू अवेलेबल होए गवर्मेंट कोल डिपार्टमेंट कोल ओदेनल हुपम दाए ठीक है कि और ऐसे डिबाटक संथय पित्ताइप आम ठीक है थित्ता अवेलेबल है गवर्मेंट को इन कुन गव्राटक ए मेंड़े चैण अवेलेबल श्यावेलेबल डेघा बन major source है GST and some other taxes, indirect taxes दिकल कर रहे हैं पास 12% पैसा है दा, GST ते other taxes तो हम दा है, ओस तो बाद direct taxes, जिमें की income tax ते corporation tax तो 15-15% दा revenue आ रहे है government दा, ठीक है जी 15% IT तो 15% corporation तो, then ओतो बाद next है union excise duty, excise duty तो 7% government ले रहे हैं and finally non-tax receipts जडिया हुं दिया ने, ओस तो government पैसा कठा कर रही है जिमें, PSUs, दे dividends आ गए, capital gains इस तरीके दे non-tax sources बहुत सारे हुं दिया है, तुसी सब economy विच पढ़या होना है यह उसनाल related है, ठीक है यह sequence आपा याद रखना है, क्योंकि इस ते question आजन्द है कि largest source क्या है government दे revenue दा, largest tax source क्या है government दे revenue दा, मतलब IT या cooperation tax हो गया इस तरीके नल इस ते question बन जन्द है इसलिए डाटा याद रखना ज़रूरी है ठीक है जी, हुन आपा देख रहे हैं कि government दा पैसा सरनल जादा लगदा किते है, spend किते हुन दा ठीक है जी, जी मैं कि borrowings सब तो जादा ले रही है government हुनी आपा देख्या, सरनल जादा पैसा कितों आ रहे है, borrings तो ता मतलब जड़ा government पैसा ले रही है, ओधा interest भी ता पे करना पू, हाना जी, जड़ा अपा पैसा उदा अर्लैन ने आओ दा व्याज पे करना वहमदा है कि नहीं, ता इसे ले सब तो ज़्यादा government पैसा हर साल interest payments दे भी जामदा है 20% of government's earnings they go to interest payments ठीक है, ओस तो बाद central government ने states नूँ भी पैसा देना हुनदा है ता 18% पैसा center दा states वल जामदा है ठीक है जी, ओस तो बाद central sector scheme central sector scheme एह जियां scheme चड़ियां की 100% central government दुआरा finance टूंदा ने उनना विच यह पैसा जानदा है ठीक है जी ओस तो बाद next है centrally sponsored schemes 99% जानदा है sponsored मतलब center दे state दा शेर हुनदा है जिमेंकी 60-40 हो सकता है किसे भी equation चे बंड़िया हो सकता है थोड़ा पैसा center दिन दिया हो scheme नूँ थोड़ा पैसा state आवदे budget चो दिन दिया है ठीक है, that is centrally sponsored scheme राइट ओ next है sequence which then जेड़े भी finance commission transfers जेड़ी है recommend कर दी है उनना ते next पैसा जानदा है then defense spending ते पैसा जा रहा है आपा defense चे देखो 8% आप दा spend कर रहे है यह बहुत important fact है याद रखो एनना आपा health ते भी नी spend कर दे जिनना आपा defense sector ते spend कर दे है इसे लिए यादा याद रखना है budget दा आपा 8% of our budget we are spending on our defense building यह data specifically तो आड़े बहुत कम माना है यह याद रखना है कुछ होर expenditure उन दे उत्ते भी 8% लग जन्दा है ओ तो आप जिननी भी government subsidies दे रही है यह ते भी 7% of the budget is being spent यह भी data अगेन याद रखना है जिननी भी total government subsidies दे रही है 4% subsidies दे जा रहा है and finally pensions दे I mean इते साथ सी pensions दे 4% जा रहा है ठीक है यह again sequence भी याद रखना है individual data भी याद करन दी कोशिश करो यह काफी काम मानगे subsidies दा defense दा जद भी तुसी criticize करना है कि subsidies दे इनना पैसा जा रहा है जिडियां कि corruption न लोड़ेड ने loopholes ने beneficiaries identify नहीं हो पान दे ओस चो तुसी data use कार सकते हो कि देखो एड़ा वड़ा portion आपा बजट दे post कार रहे है I mean subsidies दे लगा रहे हैं अग्या तुसी देखोंगे कि health दे ता आपा 1-2% भी मसाल आनने है तो तुसी देखो defense दे लड़ाईयां दे लड़ाई लई preparation दे subsidies दे अपा इनना इनना पैसा लगा रहे है ठीक है ता ही data लिख के रखो काफी कम आएगा तो आननो prelims दे questions आंसर करन चवी ते means the answers लिखन विच वी right next important article कर लनने है budget 2023-2024 the seven priority areas government define किते है या अपानो याद होने जरूरी है देखो इनना इननो क्या गया है शब्त रिशीज सब्त रिशीज seven सब्त मीन seven सब्त रिशीज ओफ अमरित काल ठीक है अमरित काल इस साल मतलब अच्छा समय हुन शुरू होएगा ओ दे इस seven priority areas है government दे इस seven priority areas क्या है तुसी इस निमोनिक नल याद कर सकते हूँ figure figure तो अनू पता है figure ठीक है इस नू आपपाने बनाता है figure right e ते कुछ नहीं है एवले words आपपा याद करांगे सब तो पहला अब ना जो priority area है that is financial sector government जड़ी है financial sector ते focus करेगी financial sector ता क्या मतलब है जी मैं आपा कल भी डिसकस किता सी तो अडिया हर टाइप दिया financial services banking हो गया rural banking हो गया insurance हो गया pensions हो गया इस सब financial services है ठीक है ता financial sector ते सब तो पहला focus किता गया जाएगा second priority area है inclusive development की development है जी हो वे जो सब नू साथ लेके चल ले youth, इंडिया दे old people women हो गए SCST tribals हो गए सब नू असी नाल लेके चलना है किसी नू भी पिछे नहीं छटना that is the second priority inclusive development third is infrastructure and investment third priority area government दा रहेगा infrastructure and investments stay focus करना fourth priority area है green growth sustainable living ते sustainable development ते इंडिया दा focus है इसलिए green growth next priority area है five ए unleashing potential जिनना भी potential है साधी economy जो वीचे साधी society वीचे साधी youth वीचे उनू लीवरेज किता जावे उदा use किता जावे figure you are are reaching the last mile हारेक गरीब तो गरीब तपके ते area विच भी पहुंचा जावे ये ना होवे कि urban areas च ये नो आपा developed लोका ते ही contribute कारते रहिए ये ensure करना है कि unreachable areas च भी last mile तक आखरी village तक तुसी पहुंच सको तो अडि policies पहुंच सकन तो अडिब schemes ते programs initiatives पहुंच सकन ये भी अपनी government दा priority area है ते finally youth ते focus करना इंडिया को demographic dividend है youth नू नहीं असी priority रखांगे ता हूर की नू रखांगे ठीक है इसे लिए इस 7 priority areas याद रखने हैं इनना ते individual question prelims च भी आ सकदा है कि 7 priority areas केड़े ने फिगरी दे निमोनिक तो तुसी याद रख सकते हो ठीक है एक answers च भी लिखन च भी यूज़ा सकता है इसे लिए इनू आपा याद रखना है now next article है अपना allocation for health amongst the lowest ठीक है health data है budget ने health लई किनना proposal दिता है वो आपा देख लनने है देखो negative data थोड़ा जादा आया है तुसी देखो current financial year च 1.97% जड़ा है health लई allocate किता गया है यह अगर तुसी 2019 नल compare करो ता काफी वद है बट अगर तुसी 2021 last to last वले budget नल compare करो ता यह decrease हो गया है ता एसे दा issue जिता आया जा रहा है कि health जी ते अपन लोड है लोग का दी health ते spend करना ओ ते अपना expenditure जड़ा का टुंदा जा रहा है यह एक concern जटाया गया है तुसी यह graph बना के रखो health ते कोई भी आर्टिकल आवे ए ग्राफ तुसी बनाना ही है to show that health expenditure इंडिया विच काफी काटने हजे तक आप तिन परसेंट भी नहीं पहुंचे है भुटान जाहे जी गंट्रीज भी आट तो दस परसेंट आफ देर you know GDP they are spending on health ठीक है अपने इंडिया जा देखो defense ते आप आठ परसेंट ला रहे हैं but health ते तुसी देखो कि अपना दो परसेंट भी मसा पोंच पंदा है you know health ते education जड़े है ओहो किसे भी economy दा किसे भी youth दा base build कारते ने अगर इस ते आप पैसा नहीं ला पारे ता अपनी developments ते भी questions उठ सकते ने इसे लिए देखो experts recommend कार रहे ने कि health expenditure नू अपनू कोशिश करनी चाहिदी है कि 10% of our budget we should raise it ठीक है जिनना possible है उनना increase करनी कोशिश करनी चाहिदी है health workers जड़े अपने आशाज, आंगन, वाडीज इनना सब नूवी worker दा status देके इनना दी payments दाते आन रखना चाहिदा है, renumeration दाते आन रखना हुआ है, यह बहुत important mission है health services ensure करनी ठीक है जी, तब basic आपा graph याद रखना है, ते आहा line याद रखनी है कोई भी question आवे, आपा इनननो उस्च यूज कर लवांगे ठीक है जी, that is about health expenditure इस budget विच ठीक है, education ते भी data आया है एवला map भी तुसी याद रखो इनू भी तुसी education चे यूज कर सकते हो कि हजे भी अपनी education ते भी spending 3% तो भी cut है अगर इननी cut budgetary expenditure होएगा, ता education दी quality जेड़ी है इंडिया विच concerned रहेगी, worrisome रहेगी राइट, उन climate देना related budget विच जिनने भी initiatives launch किते ने, वो आपा देखलांगे जिमेगी आपा हुनी देख्या, green growth जेड़ी है, ओहो सब्त रिशीज विच्चो एक है, ठीक है राइट green growth जेड़ा है सब्त रिशी, सब्त प्रायोरिटी एरिया विच्चो एक है, ता ये दे लई काफी सारे initiatives government ने इस budget विच launch किते ने, ठीक है, ता इस तरीके नाल तुसी हो सारे initiatives याद कर सकते हूँ, first green fuel, second renewable energy ते बाकी सारे इस mnemonic नाल तुसी याद कर सकते हूँ सारनाव पहला ता देखो 35,000 करोर जेड़े है government ने allocate किते है, ताकि green fuels तक transition किती जावे ठीक है, मतलब आपा पेट्रोल डीजल वेगरा चटके non green fuels उन्हों चटके green fuels, जिमें की green hydrogen हो गया, तो अड़ा, LPG हो गया मतलब different green fuels वर्ल transition करिए, ओदे लई rupees 35,000 करोर दा आउटले ले किता गया है ठीक है जी, second important 20,000 करोर, ठीक है 20,000 करोर तो जादा पैसा जेड़ा है, renewable energy नूँ set up करनली, लदाग दे एरिया विच, एस ते वी आउटले जेड़ा है, दिता गया है ठीक है, ए दुन्हों डाटा याद रखने है अपने कुल, ए डाटा तो ही ए पोइंट याद रखो, ठीक है, हुन नौ, next set of initiatives firstly, green credit system, green credit program जड़ा है, लाँच किता जाएगा ठीक है, इस ची क्या होगा, तुसी green infrastructure ली पैसा जड़ा है, रेज कार सकते हूँ तुसी समझ लो, trees हुगाने है तो उदे लिए तुसी पैसा ले सकते हूँ इस तरीके नल green infrastructure तुसी जड़ा भी लेना है उदे ले ले credit या बयाशते पैसा चख सकते हूँ, green credit program right, second है H green hydrogen mission already आप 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 इन्हों detail जडिस्कस कार चुके है, तक government ने budget चीवी एक अए, कि एनना दा target रहना है, कि annually 5 million megaton जड़ी है green hydrogen mission जड़ी है प्रडियूस किती जावे ठीक है इन्हों डिटेल चाप पर डिसकस कर चुके मैं अधा भी लिंक प्रोवाइट कर दूँगे तुस्से चेक कर लेना ठीक है चैंप एत क्या है अमरित धरोहर नेक्स्ट इंपोर्टन इनिशियेटिव जिड़ा ग्रीन सेक्टर विच गवर्मेंट ने लांच किता है अमरित धरोहर स्कीम ठीक है एही ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर नो अगेन प्रमोट करेगी जिमेकी वेट लैंड्स दी कॉंजर्वेशन हो गई अमरित धरोहर मतलब ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर या अपनी ग्रीन वेल्थ नो प्रोटेक्ट प्रिजर्व ते लेवरेज करना अमरित धरोहर मतलब ग्रीन वेल्थ नो यूटलाइज करना ते उनो गंसर्व करना ठीक है एहे अमरित धरोहर स्कीम दे अंडर फोकस किता जावेगा ठीक है उस तो बाद फोर्त क्या है मिष्टी बहुत ही इंपोर्टन है बहुत ही इंपोर्टन एनो अग्ये डीटेल अग्ये डीटेल विच डिसकस कर दे हैं हजे सिरफ नाम देख लो मिष्टी इस नेक्स्ट प्रोग्रम ओस तो बाद फिफ्थ फोकस वुट बी प्रनाम ठीक है प्रनाम दे अंडर कैमिकल फोर्टिलाइजर्स तो हटाके गवर्मेंट्स नो स्टेट गवर्मेंट्स नो बजट कहा रहे है कि 5% of compressed biogas will be mandated ठीक है biogas ते focus उस्तो बाद waste to wealth plants will be set up गोबर्धन स्कीम औरेडी government दी चाल रही है तुसी ये देवारे पड़ेया हूँ नहीं ता तुसी थोड़ा ते आनना ले देख लो ये औरेडी पहला दे 2-3 साल पहला बजट विच लांच किती गई एदे अंडर ही government ने किया है कि 500 होर waste to wealth plants establish किते जानगे जिनना वी आपा municipal waste generate कार दे है ओनु बायो गैस दे फॉर्म विच कनवर्ट किता जावेगा basically बायो गैस हो सक्दा है इतनोल हो सक्दी है different biofuels दे फॉर्म विच कनवर्ट किता जाएगा चिके जी ओ एस्च क्या जा रह नेक्स्ट इनिसियेटिव है भारतिये प्राकृतिक खेती बायो इन्पुट रिसोर्स सेंटर राइट ए अगेन सेंटर सेट अप किते जानगे टू प्रमोट नैच्रल फार्मिंग राइट ठीक है काफी सारे सेंटर्स जड़े या इस्टैबलिश किते जानगे ताकि नैच प्रोग्रम्स तो अनुयाद रहने चाहिए अगर कोई भी क्लाइमेट ते आमदा है गवर्मेंट इनिसियेटिव ते आमदा है तो सिया इन्नी सारी गवर्मेंट बजटरी प्रोविजन्स लिख सकते हूं स्पैसिविकली भी क्वेश्चन आ सकता है कि बजट ने देश हो गया, ग्रीइन बॉंड्ज दे स्कीम हो गई, ए वखिकली फेम्चीम चल दी है इंडिया दे विच इस तरीके आल जडिए जड़ेडि जवेन नैशनल ख्लीन एर प्रोग्रम एन्सए पीवी चल रहे है जड़े अल्रेडिः चल रहे है प्रोग्रम्स उन्ना अनु ही है ता एह जा इंस्टिट्यूशन बनाना आप पानू जरूरी है जडियां इंवार्मेंट दी मेंडेट्स नू इंप्लिमेंट भी कर सके जिनने भी लॉज रेगुलेशन स्कीम्स प्रोग्रेम्स हैं उन्ना नू इहें इंस्टिट्यूट्स जड़ा है अच्छी तरीके ना करके ओधे नाल रिलेटेड गव्मेंट ने कुछ वी बजट विच लॉंच नहीं किता ठीक है ता फोकस होना चाहिए है क्रॉब डावर्सिविकेशं ते राइस वीड दे सिंडरोम नू कर्ब करम ते बट इसले बज़ेट ने कुछ नहीं किता ठीक है यह तुसी इशूस ज अधे ही क्या है तो अनु मैंग्रूव्स वारे भी पता होना चाहिए है ठीक है मैंग्रूव्स एहजे ट्रीज ते फोरेस सुन्दे ने जेडे की कोस्टल एरियास विच ग्रोह हुरे हुंदे है जिते टाइड आम्दी रंदी है ना जिमें तो अनु पता है समझलो कोस्ट ह तो अनु मैंग्रूवस जड़े ज़ाएगा जद घृटाइड होगी ते फिर वापिस चला जाएगा री सीड कर जमदा है ठीक है ता यह थोड़ी थोड़ी फ्लडेड जोन रंदी है तोड़ा थोड़ा पानी रंदा है एह जे पानी वाले एरियाच जेडे ट्रीज श्रब अनु मैंग्रूवस क्या जानता है ठीक है एह सिरफ ट्रॉपिकल थे सब ट्रॉपिकल लाटिटूट्स ची फायंड आउट हुंदे ने इननन तुसी पोलर सब पोलर एरियास ची नहीं फाइंड कार सकते क्योंकि ओते फ्रीजिंग टेंप्रेचर जोन गे एह पानी वीच ज शेर्ड बिटूइन इंडिया एंड बांगलादेश ठीक है एह इंपोर्टन बेसिक से एनू लिख के रखो मैंग्रूवस ते क्वेश्चन आमधी पॉसिबिलिटी काफी हाई है स्पेशली उन जद की मिष्टी प्रोग्रम लाँच कार दिता गया है ठीक है इस तो जाधा अपनु जानना है कि मैंग्रूवस इनने इंपोर्टन क्यों है कि आपपा एक स्पेशल प्रोग्राम भी लाँच कार रहे है इनना धी कॉंजर्वेशन ली ठीक है जी मैंग्रूवस देखो कोस्टल रिजीलियन्स बिल्ट कार दे है सब तो पहला ठीक है जिवें कोस्ट ते एड़े ट्रीस लगे वएने जेड़े की तो अड़ी सॉयल इरोजन नो बचाम देने फ्लड्स अगर आम देने उनना धे इंपक्ट नो भी कंट्रोल कर देने वेव जान करंट सान जेडियां की एथ लोकल पॉपुलेशन नो इंपक्ट कर सक दिया है साइकलोन जान सुनामी जान हर किसे तो सेफगार्ड कर देया है तो सम एक्स्टेंट ठीक है ता कोस्टल सॉयल इरोजन नो भी बचाम देने क्लाइमेट दी वे अगरी जान जी में तो अनुदस्या टाइफून आजन साइकलोन आजन सुनामी आजे यह सब क्लाइमेट चेंज करके आजकल बहुत अजन साइकलोन नो भी बहुत हैं मैंग्रूव ट्रीज तो बाद मैंग्रूव देखो रिच न्यूट्रियंट सोर्स हुन देया है तो इस फिशीज भी बहुत आमदिया है खाना पीना खान लेह अवधा इंटर्टाइडल जोन है ना सारे न्यूट्रियंट्स जड़े है इ मतलब तो अड़ी फिशरी इंडस्ट्री नो काफी बूस्ट करते ने ठीक है उसतो बाद इनना नो देखन लेह बहुत लोग आम देने किया जे कह जे द्रक्त ने जड़े पानी विच सर्वाइव कर रहे है ना दे रूट्स जेडिया ने उस्टांडिंग रूट्स उन दिय उसतो बाद mangrove तो अड़ी सारी water needs नो भी satisfy करन दी कोशिश कर देने थो तुसी पानी एक्स्ट्राक्ट करके transportation लेह वाटर टांस्पोटेशन, agriculture, household use लेह यूज कर सकते हूँ ठीक है जी ओसतो बाद ये carbon sinks ती तरह act कर देने ठीक है ये trees है बेसिकली carbon नो अब्सॉफ कर दे र in the atmosphere ता ओसे नो ही pull out करन विच mangroves काफी help कर देने ठीक है इवन अगर तुसी rain forestal compare करो तो ओ तो वी four times जादा carbonate जड़ी है sequester या सक कर सक देने ये बहुत important fact है इनो याद रखना है ठीक है जी ओसतो बाद nutrient recycling विच help कर देने ये सारे इनना दे benefits ने detail विच पाल लो एते ही question आ pollution, tourism pressure, municipal waste, dumping, different kind of threats जड़े face कर देने ते government क्या कर रही है ता ओथे तुसी misty program is one such program that you can mention जड़ा latest budget विच इंटर्ड्यूस किता गया है ठीक है जी काफी important topic है इनो ते आनल पढ़के notes बना लेने आप ते right, देखो तुसी आफदे notes बनाना चाहने हो भी ठीक है अगर ये compilations यूज करना चाहरे हो ता भी ठीक है बट एए है कि अगर mangroves ते कोई भी हून अग्गे article तुसी पढ़ो या अपपा discuss करिये ता ओहो तुसी एस विच ही add कर लेना है एवे नहीं है कि तुसी अड़ जग इनना दी government schemes क्या है आप अग्गे चलके way forward क्या हो सकता है एस सब topics इत्थे इक जगाते ही compile रहने चाहिते ने ठीक है जी नेक्स्ट काल लनने है भारतिय प्राकृतिक खेती बायो इन्पुट रिसोर्स सेंटर ठीक है प्राकृतिक मतलब नाचुरल खेती मतलब फार्मिंग बेसिकली एस इनिशियेटिव विच फार्मर्स नूँ पुश किता जावेगा कि chemical fertilization नूँ छड़ के नाचुरल फार्मिंग वल फोकस करन और गैनिक फार्मिंग जी में आपका कहनने है ओते फोकस करन ठीक है क्योंकि chemical fertilizers दे देखो काफी साधा रिस्क उन्दे है वो सारे रिस्क तो अनुयाद करना बहुत ज़रूरी है ये सोड़े प्री मेंज इंटर्व्यू हर स्टेज ले इंपॉर्टन ने ठीक है सब तो पहला इशू देखो ही है वाटर पोल्यूशन उन्दिया अगर तुसी कैमिकल्स आड कर दे हो पानी वी तुसी अगरी कल्चर च दिनने हो पानी देनाल रन आफ होके तो सारे कैमिकल्स जड़े है तो अड़ी वाटर बॉड़ी रिवर्स व के लिए वाटर पोल्यूशन काफी है स्वाइल दी हेल्थ वी डिग्रेड हुन दी है जिनने ज्यादा कैमिकल्स आप पार प्लाए कर दे हैं स्वाइल जड़ा माइक्रो बायोटा हुंदा है ओ भी इनना कैमिकल्स करके मर जान दा है जीरे करके स्वाल दी फर्टिलिटी इं इंपाक्ट हुन दी है ठीक है जदो तुसी पेस्टिसाइड्स वेगरा स्प्रे कर दे हूं तब पॉलिनेटर्स ते वी गुड़ पॉलिनेटर्स जड़े आपनों चाही दे है उनना ते वी इंपाक्ट हो रहा है मतलब आप नेचर दी बायोडाइवरसिटी नू भी हर्ट क किता है कि फार्मर्स विच कैंसर दे केसिस बहुत बाद रहे ने ए फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड्स दी यूज करके कैमिकल्स जड़े हो कंजूम कर दे है स्प्रे कर दे हुए उनना दे रेस्पिरेटरी सिस्टम विच चले जांदे ने जीदे करके कैंसर दे इशूस का यह होगी इनना कैमिकल्स विच आइरन हुंदा है आइरन दे उत्ते अलगी काफी ग्रो कर दी है जीदे करके यूट्रोफिकेशन उन्दी है यानि कि अलगी इननी ज्यादा ग्रो हो जंदी है कि ऑक्सिजन दी कमी हो जंदी है वाटर दे विच बायलोजिकल ऑक्सिजन डिम इंपक्ट पवेगा ठीक है इसे लिए काफी इंपक्ट स्पेंदेने केमिकल यूज ते उस तो बाद फूड भी इंटॉक्सिकेट हुंदा है तुस जिनने फर्टिलाइजर्स वेगरा डाल रहे हूं देनाल तो अडिक्रॉप्स ते भी फूड ते भी इंपक्ट है देखो बा बासमती राइस ते बासमती उत्ते कोई भी फर्टिलाइजर्स पैस्टिसाइड्स यूज करन दी गवर्मेंट जेड़ी है अलाव नहीं कर दी क्योंकि ये एक्सपोर्ट लई यूज हूंते ने जेड़े आपकरे पैडी यूज कर देया हैं पैडी इस डिफरेंड फ्रॉं बासमती राइस ते पैडी ते काफी सारे फिर्टिलाइजर्स पैस्टिसाइड इस्टी साइड हाँ मतलब आपा खुदी हेल्थ खाब कर रहे हैं बाढ़ एक्सपोर्ट करण वे ले ता अच्छी राइस नहीं हो रहें जीन्हीं हो रहें ठीक हैँ उनना ते इट इटिंक स् काफी काफी मानगे तो अड़े अगरिकल्चरना लेलेटेड क्वेस्चन्स नो अंसर करते होई ठीक है जी नेक्स्ट युनिटी मॉल्स युनिटी मॉल्स बेसिकली देखो टूरिजम इंडिया विच काफी पोटेंशल हाई है ता टूरिजम देनाल आपा क्या कर सकते हैं प्रोड़क्ट्स बेच के मर्चेंडाइज सेल करके तुसी होर पैसा कमाओ जी मैं हुन तुसी देखो अगर तुसी कदी पैरिस जाओं फ्रांस जाओं ता आइफल्ट आर्दी फिगरीन्स तुसी लेके आओंगे चोकलेट्स तुसी लेके आओंगे कुछ क्लोज विगरा अगर तुसी जाओ ता तुसी यो रिंगिंग बैल जी ले आओंगे जड़े की डीडल जे उन्हें काफी फेमस किती सी हाना ता इस सूविनियर्स करके काफी इंकम जेनरेट हुन दी है लोकल एकॉनमी विच काफी जॉब्स जेनरेट हुन दियां है ठीके स्पेशली तो युनिटी मॉल्स जेड़े है गवर्मेंट ने प्रपोस किते ने कि हर स्टेट दे विच एक एहजा युनिटी मॉल एस्टैबलिश होना चाहिदा है स्टेट दे किसी वी कल्चरल हब विच या फाइनाशल सेंटर विच जी मैं समझ लो तुसी पंजाब दी अगर एक्जाम हो गया या कोई इटरीज दे आइटम्स बेचो या तुसी युनो गोल्डन टेम्पल दी फिगरीन्स बेचो ता काफी जादा लोकल इंकम क्रियेट हो सकती है साथे जी आई पंजाब दे जिनने भी जी आई प्रोडक्ट्स है ओ तुसी उत्थे बेचो ठीक है इस तरीके द प्रोडक्ट्स बेच सकीए जॉब्स क्रियेट करिये इंकम क्रियेट करिये राइट नाओ अगेन मिलेट बहुत इंपोर्टन टॉपिक है यदी डिटेल डिसकेशन और रड़ी कर चुके है मैं लिंक इथे प्रोवाइड कर दूँगे तुसी उस्च जाके देख लियो सब तो इंपोर्टन फूड ग्रेन है यह याद रखना है प्रीदा क्वेस्चन आ सकता है कि किस क्रॉप नो श्री अन्नादा स्टेटस दिता गया है ठीक है उन मिलेट दी प्रड़क्शन नो एस ते रिसर्च और डेवलाप्मेंट प्रमोट करन लेई गवर्मेंट ने नया इंस्टिूशन बनाया है यह इज इंडिया निंस्टिूशन फॉफ मिलेट रिसर्च है इदराबाद विच इस्टाबिश किता जाएगा ताकि मिलेट रिसर्च नो प्रमोट कर जा सके ठीक है इंडिया ओलरेडी लाज़़ज़स्ट प्रूशर मिलेट ते सेकिंड लाज़ दा भी नाम रखना है याद रखना है मिलेट ते कोई भी क्वेस्चन आए एंस्टिट्यूट आप मेंशन करना है राइट नेक्स्ट टॉपिक देख लाने है अगरिकल्चर ली देखो काफी सारी प्रोविजन्स गव्मेंट ने बनाईया है इस बजेट च क्रेडिट जा करज PCS च ओल्रेडी क्वेस्चन पुछा गया है अगरिकल्चरल स्टार्ट अप्स ते कि ये कीमे टेक्नोलोजिकल सॉलूशन्स अगरिकल्चर नो प्रोवाइड कार सकती है उत्थे तुसी आई जे पॉइंट यूज कार सकते हो कि गव्मेंट दा अगरिकल्चरल एक्सेलरेटर फंड भी काफी यूज आवेगा राइट इस तरीके नाल क्वेस्चन आम देने ता इसे लिए इस सारा डाटा बहुत इंबॉटन्ट है इस सारे पॉइंट्स लिखके रखो ठीक है आतम निर्भर भारत होटी कल्चर क्लीन प्रोग्रांट प्रोग्राम भी बनाया गया है त इनन ते रिटर्न काफी उन देया तो अडे एपल्स वेगरा जादा मेंगे हम देया रादर दन नॉर्मल वीट राइस नालो ता एहे इन्हे थौट है कि होटी कल्चर नू भी पुश किती जावे ताकि फार्मर दे रिटर्न्स जड़ेया हो क्विक होन दाट तो इन दी इस्टिटूशन एस्टाबलिश किता गया है यह सारी स्कीम्स याद रखो यह काफी जरूरी है कम आंगी आपनों आंसर्स लिखते हुए अग्रिकल्चर नाल रिलेटेड एहे मेन स्कीम्स इस बार वजट ने लाँच कितीया है ठीक है वो बजट नाल रिलेटेड टॉपिक इनिशियेटिव एहे एक लाँच किता गया सी जदो मोदी जी और बाइडन साहव मिले सी 2002 विच उनना ने इहे डिकलेर किता सी कि इंडिया यूएस चेड़ा है लेटेस्ट टेकनोलोजी दे सेक्टर विच कोपरेट करंगे ता इसलिए उनना ने इनिशियेटिव औन पर बेस्ट मीटिंग हो रही है दोना साइट दे NSA थी ठीक है जी यह मीटिंग दे बेसिक सुन आउटकम्स क्या है यह अपने लिए बहुत इंपोर्टन है इंडिया यूएस रिलेशन्स के कोई भी क्वेस्चन आवे अपने यह मीटिंग दा मैंशन करना है ते दे आउटकम था ठीक है उन आउटकम्स क्या है इस निमरिक ना लगें तुसी याद कर सकते हो यू हिड क्यू आरेस तो याद रखो क्यू आरेस था पहलना यूनिवर्सिटीज दी कोलाबोरेशन होगी बोट साइट से इंडिया यूएस दी चड़ी इंडस्ट्री यूनिवर्सिटीज ह दोनों साइट्स जड़ी हैं कलाबोरेट करन गियां राइट देन आई ते इंडस्ट्रियल कोपरेशन होगी डिफेंस सेक्टर विच जॉइंड देवलाप्मेंट अन प्रोडक्शन ठीक है बिलेटरल इंडस्ट्रियल कोपरेशन होगी इन्वेशन ब्रिज बनाया जाएग तो कनेक्ट दी स्टाटप्स ओफ युसे अंड इंडिया गाइट टो इन्डस्ट्रियल इंडस्ट्रियल कोपरेशन होगी इसलिए पादी कट्ट था क्योंकि डिफेंस जड़ी कवर हो गया QRS, quantum computing ते अगें, Indos-US joint mechanism बनाया जाएगा quantum computing ते नूँ यूटिलाइस किता जा सके, ते solutions बनाया जा सकन, ठीके जी R ते मतलब research and development ते फोकस किता जाएगा, maritime security विच रिसर्च ते फोकस 5G, 6G, new technologies ते रिसर्च, artificial intelligence ते रिसर्च, right ते finally space sector विच cooperation किता जाएगी, इजरो ते NASA जड़ी है cooperate करेंगिया, ताकि India दी human space flight जानि कि गगन यान नू support किता जावे, ते होर space दे sector विच जो भी cooperation है, उनू establish कर दिता जावे, ठीक है ये basics जड़ी है याद करन दी कोशिश करो, ये तुसी India-US relations विच यूज कर सकते हो, right now next scheme, जो budget विच लाँच होई है, broadcasting infrastructure and networks, development scheme, bind, ठीक है याद रखना है, bind scheme किस नाल related है information and broadcasting ministry ministry of information and broadcasting ता तो अड़े जी में दूर दर्शन है, अकाश हुआनी तुसी रेडियो ते सुन्दे रम्दे होंगे, ठीक है, DD चैनल चेड़े चाल देने, उन्ना नू actually पैसा दितता जा रहा है तो अनू ता लग सकता है कि अन्ना नू पैसा देन दी कि ज़रूर उता है, इनने चैनल जाए, DD वेगरा कौम देखता है, ता देखो अपने लए जो, you know मेंस्ट्रीम चा पर रह रहे हैं, अपने लए ये चैनल चाहे ना इंपोर्टन्ट होन पर जेड़े लोग रिमोट एरियाज चे रह रहे हैं, उत्थे सब प्राइवेट चैनल स्टार प्लस सोनी या होर तरीके दे चैनल्स, OTT प्लाटफोर्म्स नहीं पहुंच दे हैं उत्थे अगर पहुंच दा है, ता गवर्मेंट दा प्रसार भारती ही पहुंच पांदा है, ठीके तुसी अगर कदी लेल दाक वल ट्रावल भी किता है तुसी देख्या हूँ ओथे भी कोई भी रेडियो वगेरा भी नहीं चाल देने प्रसार भारती, दूर दर्शन अकाश वानी एही सब चल दा है ठीके ता मतलब दूर दराज अलाक्यां तक गवर्मेंट दी कम्मिनिकेशन ते करनेक्ट एस्टाबलिश करन विच डीडी दा काफी इंपोर्टन रोल है ठीके यही डिजास्टर मैनेजमेंट वेले भी काफी लिंक दी दरा एक्ट कर देने एसे लई इनननू पैसा अलोकेट करना बहुत जरूरी है टोटल पच्ची सो करोड रपेया बाइंड स्कीम विच अलोकेट किता गया है एस चो छे सो करोड इस बजट विच ही दिता गया है ठीक है ओल इंडिया रेडियो नू प्रमोट करन ली डीडी दे फ्री डिश सेट अपस भी बंडे जानगे अठलक रिमोट ट्राइबल लेफ्ट विंग एक्स्ट्रीजम हिट एरिया स्विच ठीक है सो बेसिकली कनेक्टिविटी प्रोवाइट करन ली एहे इनिशियेटिव लिता गया है काफी इंपोर्टन है इनू भी आपा याद रखना है नेक्स्ट इंपोर्टन है आर्टिकल इंडियन मिलिटरी जॉइन्स ट्रेनिंग इक एक्सरसाईज हो रही है इंडियन फोर्सस दे विच्छी द्राई शक्ति प्रहार द्राई मींस थ्री इन्डियन एजंसी दे विच्छी ये तिन्नो एजंसी मिलके एक्सरसाईज कारी है ताकि इंटर ओपरबिलिटी एस्टाबलिश किती जा सके कि अगर किसी दिन ये लोड पै गई कि ये थे लड़ाई छिड़ जन्दी है किसे एरिया चे बेंगॉल चोरी है exercise, let's say बेंगॉल विच बेंगॉल दे बॉर्डर एरिया विच लड़ाई छिड़ गई है, ता ये तिन्नों एजंसिस मिलके कठे कोउपरेटिव विच कि में respond करन गिया ओहो देखन लई, एहे जड़ी है mock exercise तुसी कह सकते हो एहे conduct किती जा रही है ठीक है, बहुत ही important है security perspective तो इनु भी याद रखना है question भी आ सकता है, prelims चो कितरा शक्ति प्रहार किस नल related है औस तो बाद अदानी ग्रूप ने हाइफा पोर्ट इसराइल विच occupy किता है, तो तुसी बेसिकली याद रखना है कि हाइफा पोर्ट किते है second largest port of इसराइल है, इसे लिए काफी important है, इस ते map of the location भी देखो तुसी, मैं इते इसे लिए मैप ने दिता, ताकि ये तो अदेले ही homework है, तो उसी भी कुछ मैनत करनी है ताकि तो अनूँ खुद नूँ भी ability मिले to know about all these things, ठीक है जी हाइफा पोर्ट आपा देखांगे, ये ते question आ सकता है, ये आले तवाले जो important water अनूँ डिसक्स कार चुकी, ताथ उसी ओवी जाके चेक कर लो, मैं लिंक वे यत्थे प्रवाइट करतांगी, जी के, that is all for today's discussion, hope it helps, please like share and subscribe my channel, thank you so much for watching